असलालेकूम फ्रेंड्स आज के वीडियो के शुरुआत करती हूँ खुब सूरस से गुल्दाउदी के इन पूलों के साथ ये कलर मैंने अभी परचेज किया है और अब हम आपको मिलवाते हैं ये मेरे लास्ट येर के यानी पिछले साल के प्लांट से गुल्दाउदी के जिसमें लेमन यलो कलर के प्लांट से खिल रहे हैं और खुब सारी बर्स बनी हुई है दिरे दिरे ब्लूमिक स्टार्ट हो गई है और अब आपको लेकर चलते हैं ऑगस्त में जब रेनी सीजन चल रहा था और मैंने काफी सारी कटिंग इस प्लांट से लगाई थी और दो तीन जगह प्लांट से रेडी किये हैं नए नए आप एक तीन-चार इंच की कटिंग ले लीजिए जो बिल्कुल सॉफ्ट भी नहों वैसे मैंने एक दो जगह सॉफ्ट से भी लगाई है लेकिन वो सॉफ्ट कटिंग जल्दी बुशी नहीं होती है इस तरह की कटिंग अगर आप लेंगे लीव्स रिमूब करते हुए इसक तो अच्छे से चल जाती है कटिंग और कटिंग लगाने के बाद कुछ दिन आप सेमी शेड में रखिएगा फिर उसको लाइट सनलाइट में रख दीजिएगा और बुशी बनाने के लिए आप इस पर पिंचिंग चालू कर दीजिएगा थोड़ी थोड़ी कटिंग जितनी जदा आप प्रोनिंग करेंगे उतनी जदा इसमें लीवस आ जाएंगी और हर ब्रांच पर कलियां बनेंगी तो ये कलियां नवंबर में बनना इस्टार्ट हो जाती है कुछ इससे भी हरी रहती है ये तो बात की है तो जब आपके प्लांट पर खूप सारी कलियां बन जाएं तब आप प्रोन करना बन कर दीजिएगा क्यूंकि उसके बावजूद जब भी आप प्रोनिंग करेंगे तो कलियां ही बनेंगी प्लांट ग्रोथ नहीं करेगा आपको दिखाते हैं दूसी जगा जो कटिंग लगाई थी वो कैसी है यहां पर आप देख रहे हैं इस वेस्ट कंटेनर में भी मैंने एक कटिंग ग्रो की थी जिस पर अप कलियां शुरू हो रही है बनना और कुछ न्यू ग्रोथ भी आई है वो मिटी से आई है तो जो मिटी से ग्रोथ आती है नई नई उसको भी आप सेपरेट करके डिवाइडिंग से दूसी पॉट में लगा दीजिए तो आपका नया प्लांट रेडी हो जाएगा इस तरह आप कटिंग भी लगा सकते हैं और जडों से जो नए पौधे तयार होते हैं उसको भी ग्रो कर सकते हैं लेकिन अभी सीजन ग्रो का नहीं है फ्लावरिंग का है तो आपको ये काम और सेप्तमर में कर ल नहीं हुआ है तो निव ग्रोथ पर जो बर्स बन रही है उसको हम हटा देंगे तो यहां से तो ग्रोथ आ सकती है और यहां पर जो बड़ी कलिया है इसको छोड़ देंगे एक और दो फूल भी खिल जाने देते हैं तो लास्ट लेयर मेंने लिये थे दो प्लांट एक मैरू प्रून वाला खराब हो गया था और अब यह देखिए आप जो मैने प्रून करके लगाये हुआ था चोटी सी कलम वह भी तयार हो हुई रही है और आप चलते हैं मैंuste इस प्यारे से प्लांट के पास यह देखिए नए प्लांसट व तयार हो चुके हैं और इसमें बर्स बन में तो इसकी blooming का time है December January February तक इसमें खूप सारे फूल खिलेंगे बादमें भी खिलते रहते हैं ठोड़े थोड़े तब हम डिस्कस करेंगे अभी तो और चीजें शेयर करते हैं इसकी कुछ केर टिप्स भी शेयर करते हैं समर में इस प्लांड को बचाना पड़ता है नमी रखना पड़ती है तो नमी रखने के लिए तो मिटी में ही आप कुछ ऐसी चीज़े मिला दीजिए कि इसमें साल भर मिटी को नमी मिलती रहे जब भी आप पानी दे तो ऐसी चीज़े मिली हो र और प्लान की क्लीनिंग भी हो जाती है तो सूखे पत्तों से आप मलचिंग करके समर में रखते हैं इसके बाद जब इसमर पत्तियां सूख जाती हैं पीली पढ़कर गिरने लगती हैं तब आपको उसकी पत्तियों को हटाते रहना चाहिए ताके वो मिटी से एक्स्ट्रा एन साल आराम से बच जाता है और सर्दियों की शुरू आज से पहले कटिंग से तयार कर लीजिए मिटी गुड़ाई इस तरह से किनारे किनारे खोद दीजी और इसमें आप खाद एड़ करते रहें बार बार क्यूंकि फूलों वाले पौदों को जो फ्लारिंग करते हैं उन्ह काम करती है पेस्ट अटेक से बचाती है क्यूंकि गुलदाओदी के प्लांट्स पर महू वगेरा जादा लगती है इस पर पेस्ट अटेक हो जाता है इस पर आप नीम आइल का स्प्रे करते रहें वुड़ेश यूज़ कीजिए वुड़ेश में होता है पोटेशियम मैगन जो मिटी को पोरस भी बनाने का काम करता है और फंगिसाइड का भी सर्दी की मौसम में इसमें पानी का खास खयाल रखिएगा ना ओवर वाटरिंग कीजिए ना कीजिए इसमें अंडर वाटरिंग जादा पानी नुकसान कर देगा जबके तेज धूप हो इसको तेज मौसम में जादा ठंडक हो फॉक से तो आप कवर कर दीजिए प्लान को वरना फूल भी खराब हो जाते हैं और मिटी में पानी चेक करके दीजिए जबके उसको जरूरत हो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए अच्छे अच्छे से कीजिए कमेंट और चैनल को सबस्क्राइब भी अलाह फीजिए